तो ये है प्रॉपर्टी उदेश समुद्र रिसॉर्ट की सामने की साइड बीच है और काफी मतलब बड़ा रिसॉर्ट है बहुत बड़ी प्रॉपर्टी है और रश भी बहुत जादा है हम लोग पहुच चुके हैं हमारे रूम पर आईए आपको रूम का व्यू दिखाती तो हम लोग आ चुके हैं उदेश समुद्र रिसॉर्ट में जो काफी बड़ा था मैं वाप करके थख गई मैं आपर बैठ चुकी हूँ और यहां ते ना एकदम पीछे ही बीच है तो हम लोग बस फ्रेश होकर पटापट से जाएंगे बीच पर फोड़ी बैठेंगे वैसे तो हम लोग अभी जा रहे हैं बीच पर और काफी मेंटेन प्रोपरटी है वैसे कि अबाटी है प्रोपरण कर दो हम लोग बीचे कर दो हम लोग बीचित कर दो हम लोग पर फोग्टापटी है झाल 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 तो हम लोग अभी जा रहे हैं खाना खाने के लिए लिफ्ट में जा रहे हैं नीचे और अभी बच्चुके हैं सवा साथ लेकिन हम भूख जल्दी लगी है क्योंकि दुपैर को में खाना नहीं खाया था सिर्फ जीउस पिया था तो अभी जा रहे हैं खाना खाने के लिए फिर आकर आप लोगों से मिलती हूं चलिए प्योर वेज रश्वन में जाना है यहां प कि यु सालों बाद में अच्छा मिल रहा है तो यहां पर आचुका है हमारा सूप डाहूल यह बोल रहे है कि अपने जैसा तो नहीं है पर अंतीन दिन प्र खबाए उससे काफी अच्छा है यहां पर आचुका है पनेचिली कि चलिए खाते हैं फिर आप लोग से में एड़ एडाओ एड़ नाइश प्रॉल जो कर दो कर दो हाई अबरीवन तो हमने खाना खा लिया है और हम लोग आचुके हैं वापस रूम पर खाना आज तो बहुत अच्छा था भर बेट खाया ऐसा लगा कि इतने विज़ों में हमने आज खाया कि इतने दिन में हार एक्स्पेरिमेंट था कि यहां अच्छा है वहां अच्छा है ऐसे गलते लेकिन आज तो पकता यकीन था कि यहां तो अच्छा है दिलेगा तो आज हमने भर के खाना खाया रोम पर आचुके हैं और हम लोग देख रहे हैं अभी टीवी और बस अभी थोड़ी दिर में सो जाते हैं फिर मिलते हैं अभी कल सुभा बाइ बाइ गुड मॉर्निंग यव्यवन वेल्कम बैक तो माई न्यू व्लोग और मेरी यूट्यूब चैनल पर आपस रिकार्टिक स्वागत है मैं यहां पर रिक्दम ठीक हूँ और होब करती हूँ कि आप भी अपने गर पर रिक्दम ठीक होंगे तो यह व्लोग मैं शुरू करिया हूँ सुभा सात बजे आज हमें जल्दी निकलना है तो हम फटा-फट से रडी हो जाते हैं और ब्रिक्फस्ट कर लेते हैं अब ही तो हैल टाय कर लिए लेकिन दिखते हैं अगर ऐसे ही अच्छे लागे तो ऐसे ही रहेंगे चलिए और खुरू कर दो हैं एंख तो हमेंगे तो हमेंगे कि एंगे दो हमेंगे बख़ अज़ ज़ जब किवाउ झाल झाल थैंक गॉड हमें वेज में काफी कुछ मिल गया तो चलिए अभी करते हैं नाश्ता और यहां पर आचुकी है हमारी चाई तो हम आ चुके हैं अजिमाला शिवा टेंपल और यहां का जो स्ट्रक्चर है महादेव की मूर्ती का वो बहुत ही अच्छा स्ट्रक्चर है तो चलिए अंदर चलते हैं मैं आपको दिखाती हूं झाली बहुत हैं झाली अच्छा स्ट्रक्चर है तो चलिए अंदर चलिए अंदर चलिए घ्टन चलिए अंदर अंदर स्ट्रक्चर हैं यहां बहुत ही खुबसूरत व्यू है लेकिन जो बीच है वो बहुत तूफानी है काफी लहरे उठ रही है सच में यार बहुत ही प्यारा व्यू है मन नहीं कर रहा है यहां से जाने का धूप बहुत है लेकिन ठंडी हवा है यह देखिये कितना खुबसूरत लग रहा है यह लूप बहुत जादा है इसलिए मैं थोड़ी काली पड़ गई बुफॉफॉफॉफॉट यह वंसान थे आर मदसा खुबसूरत रहा है यहां संड़ात रहा है यह है जोग विजफ यहां संड़िवे प्लिए शूटिंग एरिया बीची में आपका उता रहेंगे। बीची कूपर कैमल राइड है, कोल्स राइड है, कुछ करने तो उदर सो रुख्या चार्ज है। सबाद नदीक साकर का संग, इधर से बैक वाटर शुडवाता, राइबे नोशन और ने यार में। रास्ता में फ्रोटिंग उसे रेस्टारंट है, अब कछा या कॉपी, इसने इसलेंजी कुछ चाहिए, तो उन ट्रॉप करेगा या इस्टाइम देलेगा। सबाद एलिफन ड्रोग सेम, आती क्या पत्र होता है, बोटि दर साइड करेगा इधर से बोटो करेगा। सबाद प्रोटिंग कोटा है, अपन डाउन सिस्क्टम भूदा जर्मन डखना है, ये तो मदर मेरी स्टाइचू, लास्ट पुवार आइलेंदे कुछे चेकरमर के बाता साथ है, इधर तगर तो दो गंदा, इधर तगर तो ओना आला आपके लिए इसा वाला बोटा है, अम हम लोग आ चुके हैं, पुवार आइलेंड, ये हमारे रिसोर्ट से कुछ 10-11 किलो मिटर दू है, यहां से 1-1.5 गंटे तक की राइड जिसमें अलग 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 चीजें कवर होंगी, तो वह मैं आपको आगया के दिखाती जाओंगी, जैसे मैंने अभी आपको दिखाया वह बहिया जैसे समझा रहे थे कि किस किस चज़ा को कवर करना है, तो हम लोग बस जाते हैं, उसके बाद हमें कन्या कुमारी निकलना है, तो चलिए मिलते हैं So हम लोग निकल चुके हैं, तो पुबरा आइलेंड आँ, तो हम लोग निकल चुके हैं, तो पुne रा आइलेंडरा,chen इंसवार पुवार तो तो पुर, सा पुवारी समिटिंग मैंचक को निकल चुके हैं और व्यू बहूँ अच्छा ये ब maker और ये हैं इसकी चार्जिज्स चलिए जाते हैं चार्ज़ वप से दाम है जाम का पारी इदर आप आपाए है इदर तो ही? असरेट पर समुद्र है ही समुद्र है, ओकर ही ही तेड पर समुद्र पारी इदर आपारी ही है इस है आइलेंट राउल दोला कुम लेड़े लेड़े इस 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 आइलेंड वाउ अभी यह भी यहामे ड्रो कर रहे हैं ट्रेंक क्योज़ भाउ झाल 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 बढ़ं देरी विल्ट का झाल कर दे लिए काँ कर दो एक आज कर दो । झाल झाल तो यह है आईलेंड के बीच में ही पूर आईलेंड रिसॉर्ट यहां पर शायद कितने साड़े साथ आठ हजार रुपए पर नाइट स्टे के चार्जिस हैं और बहुत लिमिटेड रूम्स हैं सच में यार कितना प्यारा व्यू है प्यार प्यार के यार लिसॉर्ट यार लिल्वार लिसॉर्ट यहां प्यार जाएट यहां बीच में और व्यू अे आठ हैं पैसलेल्षाव और दैजियो पार स्यंक्टैकलाश्य वाउं आर था हो प्राश्य सिस्टोन आर इंस हमा इपुद्जब करो रहरं दोती tahunी एत्य आर नंथिक वोड़ी मेई। इंस यह दो गुट्माइद शर्योंन जायं की वोट्योंन पार्भन आर नन Television यह जो पूरी राइड है यहां पर बेश वीच में काफी सारे कैफेज और छोटी-छोटी होटल वगेरा आती हैं ताकि हम लोग कुछ खाने पीने के लिए ले सकें और यहां पर हम रहे हैं कोल रिंग और पानी किता हो गया है वाट तेन तो गाइज हम लोग आज चुखे हैं गोल्डेन बीच की जो रेत है न वह बोल्डेन कलगी है वैसे मुझे तो यह मान भी जैसे ही लग रही है लेकिन 4500 4500 इस वर्थ इट क्योंकि हमें पूरी राइड में बहुत मजा आया अब यहां बना 40 मिनिट क पर ब्रेक है तो हम लोग यहां पर रुखे हुए है थोड़ी फोटो गया लेंगे दूप बहुत जादा है तो फानी की वज़े से थेंटाट बीच है तो हम बहुत एंजोई कर रहे है चलिए आये ज़िए आये ज़िए मैंने पैना है तो बूट ज्यादा लगेगी मुझे अच्छेन मंदिर जाना थाओ लग बहाँ थेंगे सीवा थेंपल इस दिया मैंने कुछ ऐसा बाइना वाव लुक प्राहुल बहुत ही जादा एंजोई कर रहे हैं लेकिन पानी काफी बाहर आ रहा है जैसे उन्होंने रस्ती बांध रखी है कि इससे आगे नहीं जाना है लेकिन पानी बहुत ही इस तरफ आ रहा है और ठंडक तो बहुत जादा है लेकिन धूप भी बहुत है तो टैनिंग होने वाली है पूरी और यहाँ पर ना दो कलर का पानी है एक ग्रे टाइप है और दूसरा जो सी ब्लू कलर होता है वो पानी का कलर है तो दो पानी यहाँ पर मिक्स हो रहे हैं पानी का स्थे काम कैंज खाएब और यहाँ झाल झाल यहां पर आप लोग देख सकते हो कि कितना तूफानी हो चुका है यह समंदर तो हम यहां पर पी रहे हैं नारियल पानी और यहां पर नारियल तो कुछ अलग तरीके से ही काटते हैं हम निकल देखे हैं वापस और यहां पर देखिए कितना खुबसूरत लग रहा है यह प्लेइन एकदम आस्मान में क्लियर दिख रहा है हाई अबरिबान हमने बहुत एंजोई किया लेकिन हमारा कलर ब्लैक हो गया है पर यह कोई बात नहीं बहुत प्लूरत जगा थी अभी हम जा रहे हैं कन्या कुमारी एक गंटी का रास्ता है कन्या कुमारी का और बस थोड़ी दिर में हम लोग पहुंचने वाले हैं और यहां पर न आप हर जगा नारियल के खेत जादा आपको दिखने को मिलेंगे जैसे कि नारियल के प्लांटेशन कोकोलेट प्लांटेशन यहां का फीमस है और अभी मैं आप लोगों से मिलती हूं नेक्स्ट व्लोग में तब तक के लिए इस वाले व्लोग को बहुत सारा प्यार दीजिएगा मिलते हैं नेक्स्ट व्लोग में तब तक के लिए लाइक, शेर और सब्सक्राइब